Hello everyone, I welcome to all of you in this lecture. So guys, इस लेक्चर में आज हम करेंगे Indian Polity के mcqs, जो आपके jkssb Panchayat Secretary के एग्ज़ाम का जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग आपको ये mcqs देखने को मिलेंगे। सो, uh, यो यहाँ पे आज का हमारा जो क्वेश्चन है होमवर्क के लिए, what was the third reading of the Indian Constitution Assembly started. जो थर्ड रीडिंग थी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की वो कब स्टार्ट हुई थी? तो आपको पता है कि तीन टोटल इनकी रीडिंग थी। तो थर्ड जो रीडिंग थी वो कब स्टार्ट हुई? क्या वो seventeen November nineteen forty nine, fourteen November nineteen forty nine, twenty fifth November nineteen forty eight, twenty fifth November nineteen forty nine. तो आपने जो भी इसका राइट ऑप्शन होगा वो कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आप बोलोगे कि सर स्टार्टिंग में ही होमवर्क, जी हाँ, स्टार्टिंग में ही यहाँ पे होमवर्क दिया जाता है। अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। प्रीवियस लेक्चर देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जीके Panchayat Secretary का एक लिंक मिल जाएगा, तो उसके थ्रू आप इन सारी वीडियोस को आप आज कर सकते हो पॉलिटी के। तो वहाँ पे आपको हिस्ट्री के भी मिल जाएंगे, बहुत सारे कल्चर के भी, पूरा प्लेलिस्ट जो जीके Panchayat Secretary का है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसा कि आपको सभी को पता है कि हमने अब J&K का पोर्शन भी स्टार्ट कर दिया गया है। लेक्चर नंबर टू जो उसका पार्ट नंबर टू होगा वो भी जल्द ही आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए फिर करते हैं video start without any time. So first question screen पर आ चुका है, जल्दी से देखो, इसका आंसर मार्क करो कि suspension of fundamental right during the emergency feature has been borrowed from. कि फंडामेंटल राइट्स को हम इमरजेंसी के टाइम पे जो हमारे प्रेसिडेंट हैं वो उनको आ, आ, इनको सस्पेंड कर सकते हैं। तो बताइए ये फीचर हमने कहाँ से बारो किया? हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये जो फीचर आपको देखने को मिलता है ये आपको कहाँ से देखने को मिलता है, किस कंट्री से इसको बारो किया गया? तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका जर्मनी हो जाएगा। तो Germany is the right option. Next question चलिए, which part of the constitution is considered as the Magna Carta of India? Magna Carta of India किस पार्ट को बोला गया है? क्या पार्ट फोर को बोला गया, थ्री को, फाइव को या फिर फोर ए को? तो ये बोला गया पार्ट आपके थर्ड को, ठीक है, पार्ट थर्ड को। Option B is the right option. Next question देखिए क्या कि freedom of press is implicit in the article. Freedom of press जो है ये किस आर्टिकल के तहत में इसको इम्प्लिसिट किया गया है? तो आपने ये बताना है, इसका राइट ऑप्शन जो भी होगा, आर्टिकल 18 में, 33 में, 19 में या फिर 14 में। तो ये जो right of freedom of press जो है ये आपका आर्टिकल कौन से में आता है? 19 में आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, concept of concurrent list in Indian constitution is borrowed from. कहाँ से कंकरेंट जो लिस्ट है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये देखने को मिलेगा, ये कहाँ से ये फीचर बारो किया गया है इन्होंने? देखिए फीचर्स के रिगार्डिंग मैं आपको बताऊं, हो सकता है पॉलिटी से आपको दो से तीन क्वेश्चन मिनिमम दो तो आएंगे ही आएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा तीन पूछे जा सकते हैं, पर तीन के बहुत कम चांसेस हैं, दो क्वेश्चन तो आपको इसमें से बनेंगे। कंसेप्ट ऑफ कंकरेंट जो लिस्ट है वो कहाँ से बारो किया गया? यूएसए से, जापान से, कनाडा या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो इसको बारो किया गया ऑस्ट्रेलिया। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का एग्जाम जो है वो सिक्सटीन इस मंथ की सिक्सटीन से स्टार्ट होने वाला है।
तो देखते हैं एपटेक की, क्योंकि उसको एजेंसी करवाएगी, जो एजेंसी उन्होंने हायर की है वही एग्ज़ाम को करेगी। अब उनका लेवल क्या रहेगा ये चीज़ें अब हम यहाँ पे देखेंगे। बोडो एंड डोगरी, फिर जाके हमें पता चलेगा कि पंचायत सेक्रेटरी की जो GK होगी उसका लेवल क्या होगा। देखिए इंग्लिश का भी हमें लेवल पता है, क्योंकि जो उन्होंने एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया था एसआई का, उसमें आपका एक मतलब कि ओपन सिलेबस था जिसमें कुछ भी चीज़ें पूछी जा सकती थी, कोई लिमिट नहीं थी, कोई मतलब कि क्राइटेरिया ना था, वेटेज नहीं थी कि कितने नंबर की कौन सी चीज़ पूछी जाएगी। तो देखते हैं क्या बोलते हैं इस बार कि एग्ज़ाम का जो पैटर्न है क्या वो एक रैंडम पोर्शन में खुलेगा कि क्वेश्चन मिसलिनियस आई मीन कि रैंडम क्वेश्चन आएंगे, हो सकता है पहले आपका GK का हो या पोर्शन टाइप में नहीं हो। तो ये चीज़ हमें आंसर के में उनकी जब देखी तो वहाँ पे चीज़ें हमें क्लियर हुई कि जो स्टेनोग्राफर का सिलेबस तो आपको एक सीक्वेंस में दिया गया था, पर क्वेश्चन हमें शफल दिखे, Reasoning के, फिर इंग्लिश के, फिर कुछ इस बीच बीच में ऐसे ऐड किए हुए थे। तो ये चीज़ें देखेंगे हम। सो, चलिए फिर करते हैं। नहीं अगर ऐसा हुआ तो एपटेक का ही VLW के टाइम पे तो VLW का एग्ज़ाम भी ऐसा ही आ सकता है। तो देखेंगे फिर कौन सी चीज़ कितनी वेटेज में आ रही है। तो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि Bodo and Dogri were added in the eighth schedule of the constitution. तो बताइएगा कौन सी अमेंडमेंट के तहत है बोडो, डोगरी और इसके साथ और भी लैंग्वेज हैं, Maithili, M A I T H L I, Maithili और संथाली, संथाली, ये जो लैंग्वेज थी इनको ऐड किया गया एट्थ शेड्यूल में, कौन सी अमेंडमेंट के तहत? तो ये किया नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट। कब हुई? 2003 में। ठीक है, चलिए next question. Who said the Constitution Assembly that DPSP as like a check on a bank payable at the convenience of the bank? किस पर्सन द्वारा ये चीज़ कही गई है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है DPSP उसका जो है एक चेक है बैंक की तरह, जो कि payable at the convenience of the bank के, कन्वीनियंस किसके? बैंक के। तो बताइए किसने कहा? के मुंशी ने, के एम मुंशी ने, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने, अस्टिन ने या फिर के टी शाह ने। तो इसमें जो ये बात की गई है वो की गई है के टी शाह द्वारा। इसका राइट ऑप्शन डी ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि right to privacy comes under, right to जो प्राइवेसी है वो कौन से आर्टिकल के अंदर, अगर बात करें हम तो कौन से आर्टिकल के अंदर आती है? तो राइट टू जो प्राइवेसी है वो आपको पता है 21 आर्टिकल के अंडर आती है। Option C option is the right option. Which article of Indian constitution provide the free legal aid and equal justice? कौन सा इनमें से ऐसा आर्टिकल है जो कि फ्री लीगल एड प्रोवाइड करता है इक्वल जस्टिस के तौर? दोस्तों हमने DPSP पढ़ा था, उसके अंडर ये चीज़ आती है। तो आर्टिकल जो आपका नाइन थर्टी नाइन ए है, सबसेक्शन ए है, उसमें ये चीज़ मेंशन की गई है कि जो इक्वल जस्टिस होगा और फ्री लीगल एड होगी। तो ये जो सब सेक्शन थर्टी नाइन ए है ये ऐड कौन सी अमेंडमेंट के तहत हुई है? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के तहत ये ऐड हुई है और ये नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में ये अमेंडमेंट करवाई गई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा आर्टिकल कौन सी अमेंडमेंट के तहत बना, कौन सी अमेंडमेंट में क्या क्या चीज़ें हुई। ये अमेंडमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। Which of the following articles comes into force of twenty six January, sorry November nineteen forty nine and the day of constitution was adopt. देखिए uh, जब twenty seven, twenty six November nineteen forty nine को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन के तैयार हुआ, उस टाइम तो एक आर्टिकल की बात नहीं है, वहाँ पे बहुत सारे आर्टिकल थे जो उस टाइम पे अडॉप्ट हुए थे। आर्टिकल फाइव हो गया, सिक्स हो गया, एट हो गया, नाइन, सिक्सटी, थ्री ट्वेंटी फोर और three sixty six, three seventy two और जिसमें आपका थ्री एटी एट भी था article. Option A option is the right option. Three ninety one, three ninety two तो एंड थ्री नाइन्टी थ्री, ये जो आर्टिकल थे, कौन कौन सा आर्टिकल इस डेट पे अडॉप्ट हुआ था? Five, six, eight, nine, sixty, three twenty four और three sixty six, three seventy two, three eighty eight, जो ऑप्शन में आपको three ninety one, three ninety two and three ninety three, ये जितने भी आर्टिकल हैं ये इसी डेट को ऐड किए गए थे। ठीक है, तो option A is the right option. उसके बाद आता है कि which amendment of the constitution lowered the voting age from twenty one to twenty eighteen years. पहले जो एज हुआ करती थी वो ट्वेंटी वन होती थी राइट टू वोट, अब जो एज है वो है एटीन। अब दोस्तों ये पूछा जा सकता है कि ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, बहुत ज़्यादा बार, बताइएगा कि कौन सी अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत ये चीज़ हुई थी। ये हुई थी नाइनटीन एटी एट में एक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुई थी, उसके तहत ये चीज़ रिड्यूस की गई जो वोटिंग एज थी। तो ये कौन सा ऑप्शन होना चाहिए इसका? I think इसका सिक्सटी फर्स्ट जो अमेंडमेंट अमेंडमेंट जो हुई थी उसके तहत ये चीज़ हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गाइस अगर लेक्चर थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा है तो लेक्चर को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब ये बात आती है कि कौन सा आर्टिकल जो एक पावर अथॉरिटी देता है, पावर देता है कि आप आर्टिकल को अमेंड, यानी कि पार्लियामेंट को, powers of the parliament to amend the constitution को कर सकते हैं। तो कौन सा आर्टिकल होता है? तो वो होता है आर्टिकल 368 आर्टिकल, जो कि पावर देता है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कर सकते हो। कंसेप्ट ऑफ कंकरेंट लिस्ट ये तो हमने कर लिया था। उसके बाद आता है हमारा question, doctor B R Ambedkar was elected to the constituent assembly from, कहाँ से इनको मतलब कि असेंबली में लाया गया दोस्तों? तो ये लाया गया वेस्ट बंगाल से। Option A is the right option.
ये कोई छोटे मोटे एग्जाम के क्वेश्चन नहीं है, ये बहुत ही हाई लेवल के गेस्टेड पोस्ट के क्वेश्चन है। Deferment of adult franchise for 15 years was adopted in, अब ये इस तरह के क्वेश्चन तो मैं दिखाऊंगा आपको, जो नॉन गेस्टेड पोस्ट के क्वेश्चन होते हैं वो किस तरह से रहते हैं वो भी दिखाऊंगा, ये भी आपके लिए ही है, ठीक है। सो बताइएगा कि किसने ये चीज़ को बोला कि डिफरमेंट की adult franchise for 15 years was advocated in the constitution assembly, deferment की अडल्ट जो कि 15 ईयर्स थे, सो ये की मौलाना आज़ाद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, who amongst the following advised that the Indian National Congress should be disbanded as a political party of the independence of India? किसके द्वारा ये बात की गई थी? सी राजागोपालचारी, जयप्रकाश नारायण, आचार्य कृपलानी और महात्मा गांधी। तो ये की गई महात्मा गांधी द्वारा। Option D is the right option. Next question चलिए, constitution assembly was Congress. Okay, ध्यान से सुनना, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली थी जो कांग्रेस थी, बोला जा रहा है एंड कांग्रेस जो है वो इंडिया है, ठीक है। ये एक ना अपना साइलोगिज्म बन जाता है, सारी की सारी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली कांग्रेस थी और कांग्रेस जो था वो इंडिया था, ठीक है। तो इस तरह से किसके, किसने ये बात कही थी कि कॉन्स्टिट्यूशन जो असेंबली है वो कांग्रेस की थी और कांग्रेस जो है, कांग्रेस जो थी वो इंडिया था। ये की गई अस्टिन द्वारा। Option A is the right option. ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लो। उसके बाद आता है कि first draft of the constitution assembly was prepared by, किसके द्वारा फर्स्ट जो ड्राफ्ट था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का वो प्रिपेयर किया गया था? वेट वेट, सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन है ना, बस कौन सा क्वेश्चन था हमारा? हाँ, first draft of the constitution assembly was prepared by, किसके द्वारा इसको प्रिपेयर किया गया? फर्स्ट बी आर अंबेडकर द्वारा, बी एन राव द्वारा, बताइएगा जल्दी से, जल्दी से बताएं गाइस। दोस्तों जो बी एन राव थे, ठीक है, बी एन राव ने ही ये फर्स्ट जो ड्राफ्ट था प्रिपेयर किया। और, अ, बी एन राव जो थे इनको एडवाइज़र का बनाया गया कॉन्स्टिट्यूशन का। तो असेंबली का अगर बात करूं तो 11 दिसंबर 1946 को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, constitution assembly set up the drafting committee under the chairmanship of B R Ambedkar.
कब? ये की गई ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन, जिसमें आपके सात मेंबर थे। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Who was the constitutional adviser at the time of formation of the constitution? Constitutional adviser कौन थे? बी एन राव थे। कौन थे? B N Rao. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, When did Constitution Assembly adopt the national flag? National flag कब अडॉप्ट किया कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने? वो किया आपका ट्वेंटी टू जुलाई को नाइनटीन फोर्टी सेवन को। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि national flag, chairman of national flag committee के कौन थे? चेयरमैन ऑफ नेशनल फ्लैग कौन थे? वो वो थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे वो चेयरमैन थे किसके? नेशनल फ्लैग कमेटी के। सो, एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो आपके साथ डिस्कशन करनी थी कि अगर आपसे पूछा कि टोटल जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के मेंबर थे वो कितने थे दोस्तों? वो थे आपके थ्री थ्री एटी नाइन मेंबर थे। लिखा नहीं जा रहा, एक मिनट। टोटल कितने मेंबर थे? थ्री एटी नाइन मेंबर थे दोस्तों। और थ्री एटी नाइन मेंबर से पार्टीशन, यानी कि आफ्टर पार्टीशन के बाद कितने रह गए आपके जो मेंबर थे वो रह गए टू नाइन्टी नाइन, जिसमें से आपके जो थे सेवेंटी जो थे वो प्रिंसली स्टेट थे, प्रिंसली स्टेट्स के थे, और बाकी जो थे टू ट्वेंटी नाइन जो थे वो प्रोविंसेस के, राज्य के। तो दोस्तों इसमें से अगर आपसे पूछा जाए, इनको याद रख लीजिएगा, टोटल नंबर पार्टीशन के बाद इतने रह गए, यानी कि जो नाइन्टी थे वो मूव कर गए पाकिस्तान, उसमें से सेवेंटी जो थे प्रिंसली स्टेट के थे, टू ट्वेंटी नाइन जो प्रोविंसेस के थे। और उसके बाद अगर आपसे पूछा जाए कि कितने सारे मेंबर जो थे उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को साइन किया था, तो ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो बताइएगा। तो टू एटी फोर जो मेंबर थे उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को साइन किया गया था, जिसमें से मैं आपको बता दूँ अगर इन मेंबर्स की बात की जाए, इनमें से फिफ्टीन ऐसी वुमेन जो थी वो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के अंडर भी थी, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के मेंबर थी। तो ये आपसे एग्जामिनर पूछ सकता है कि total number of women members in the Indian Constitution Assembly, तो वो कितनी वुमेन थी? वो थी फिफ्टीन वुमेन, जिसमें से आपकी एक सरोजिनी नायडू भी थी और भी बहुत सारी थी। कभी फुर्सत मिलेगी तो डिस्कशन करेंगे उनके बारे में।
सो 284 जो ऐसे मेंबर थे जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली को साइन किया गया था, ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को साइन किया गया था। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी जो आपके साथ डिस्कशन करना ज़रूरी थी। सो, इसके बाद आपके सामने ये क्वेश्चन है, इसका आंसर जो भी आपके माइंड में बन रहा है या अगर आपको नहीं आता गूगल करके इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में उन सभी बच्चों का यहाँ पे नाम अनाउंस किया जाएगा लेक्चर नंबर सिक्स में, जो जो इसका आंसर करेंगे। So okay guys, bye bye and take care. इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.